हेलो एंड वेलकम दोस्तों आप शुरी का बहुत स्वागता है एक और नई वीडियो में और गाइज हमा आप सभी के लिए लेकर आ गए एक और नई तो गाई जैसा कि आप सभी देख सकते हैं हम है हर बार की तरह एक पेट पेट जिसका लिंक मिल जाएगा आप सभी को वीडियो के सब्सक्राइब की तरफ से आयोचित की जारी है तो सबके लिए जिसके भी पढ़ाई कर रहे हैं यानि अगर जिस भी क्लास में है तो आपके लिए इसकॉलर्शिप अवेलिबल है और आपको इस स्कॉलर्शिप की अंतरगत मिल सकता है लगए 75,000 रुपे की स्कॉलर्शिप ठ परिवर्तन प्रोग्राम है तो उसकी तरफ से जो है यह स्कॉलर्शिप जो स्टुडेंस के लिए जो अपनी आंगे की पढ़ाई पूरी नहीं कर पाते हैं तो ठीक है उनने स्कॉलर्शिप अवेलिबल है तो यहां से आज ही हो पूरी डीटेल्स आपको मिल जाएगी साथ ह पर आपको एपलाई करने का लिएगल चाण के बारें जो कि काफी पॉइंट हैं आपको पडू सुक्रिपाई की डीटे इसके प्वी एपसी का परिवर्तन प्रोग्राम केंदर जो ही स्कॉलर्शिप देजरी इसके बाद sponsor website का है जब कहां से आप आप दिन कर सकते हैं, buddy for study से आप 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 दिन कर सकते हैं, buddy for study पर बहुत सारी scholarship आती रहते हैं, तो वहीं पर यह वाली scholarship भी जो है sponsor की जा रही है, इसके बाद लीचे यहां पर scholarship का amount दिख सें, तो up to 75,000 रो जो है इस scholarship के अंतरगत मिल सकत आप यहां पर जो इंडियंस हैं के वल वही students यहां पर apply कर सकते हैं, important यहां पर देख लिए life date क्या है, तो 31st July है, 31st July से पहले पहले आपको इस scholarship के लिए apply कर देना है, ठीक है, अगर आप इसके लिए eligible होना चाहते हैं, application का mode online है, और apply के link यहां पर दिया गया है, इससे पहल यहां पर भी eligibility and requirement को छे दी गईएंब, वह पर यहां पुषी यहां पर लिख पर आपको एक link रिंक कर दीए, यह पर इस portion में आईए, और apply का tonnes दो एक सधिया गया है, इस पहर click करता है, तो गस देख सकते हैं, आप भी तो आई स्कीम बड़ी फोर टर्डी पर launch की गया और य तो यहां पर पूरी डिटील आपको फिर से स्कॉलर शिब की मिल जाएंगी है तो अगर आपने वह भी नहीं देखी तो पो दीजे दिख से यहां पर मैरिट के बेश्ट पर अगर अच्छी मेरिट आप लाते हैं तो उनकी students के लिए eligibility देख लिए जो classes 6-12 के जो प्राइविट और government school में पढ़ रहा है वो student इसमें apply कर सकते हैं उनकी annual income जो है धायलाक से ज्यादा नहीं होनी चाहिए और इसमें benefit के मिलता है तो आपको 35,000 का benefit मिल सकता है जो भी student इस scholarship के तहट eligible होता है यहाँ पर documents की पूरी details दी गई है जो आपको upload करने होगा ठीक है तो जिसमें भी आप apply करने की details दी गई है और इसका जैसे ही आप इस scholarship के अंतरवेत अगर आप apply करना चाहते है अगर आप इसके तहट eligible है तो यहाँ पर apply कर दीजे ठीक है इसका अब जो second scholarship यहाँ पर आ जाती है जिसमें merit come की जो beyond school program के है उसकी details आप जैसे क्लिक करेंगी तो उसकी details खुल कर आ जाएगे ठीक है तो अब आपको इसके जो eligibility के बारे में यहाँ पर दिया गया कि जो BA, B.com, MA, or M.com के students है इतीची के वो इसमें apply कर सकते हैं साथ की दिख सान 45,000 आपको इसमें जो है अगर आप इसमें eligible हो जाते हैं तो आपको 45,000 की scholarship मिलेगी ठीक है और यह भी merit come based पर है तो merit के बेश्ट पर यह भी scholarship आपको मिलेगी इसको नीचे आ जाईए तो और यहाँ पर चार scholarship और है यहाँ पर एक और scholarship यहाँ पर दीगे जो कि professional education के लिए तो इसकी जो है यहाँ पर eligibility दीख लीजे तो यह जो प्रोफिस्नल एजुकेशन उसके लिए तो यहाँ पर दे बीबी ए बीटेक बीसी ए एंबी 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 एंची ए बगएर कि जो सारी जो है प्रोफिस् यहाँ पर देगे हैं इसको इसी तरह से आपको तीन जो है जिनको जरूरत है scholarship के लिए उनकी जो है यहाँ पर डीटेस दी गई है ठीक है तो जैसी आप इसकी डीटेस भी खुल जाएगी तो जिनको जरूरत है scholarship की वो इसमें apply कर सकते हैं और जो merit-based पर apply करना चाहते है वो बात करते हैं आपको इसमें apply करना गाइस बहुत ही आसाना है इसके बाद आपके सामने कुछ option आजाएगे आपको एक बटन लिएगा apply now का साथी यहाँ पर वीडियो भी आप देख सकते हैं कि कैसे apply करना इसको जैसे apply now पक्लिक करेंगे तो आपसे बूलेगा कि आपका अगर सबसे पहले एक अकाउंट बना लिए और अगर आप पहले भी अकाउंट बना चुक है तो आपके पास ID होगी सबसे पहले यहाँ पर login कर लिए आपको यहाँ पर बटन देखेगा इस पर आपके सामने एक नया पर जाएगा जोगी कुछ इस तरह से होगा जिस भी आपने यहाँ पर आएगी और इसके बाद आपको करना क्या करना स्टाइट एप्लिकेशन बटन पर क्लिक करना टूरर अपके सामने अपकोावफिकोश्ची पर्सनल डीटेस में यहां पर सबसे पहले आपको फुना फर्स नेम इसके बाद सेकेंड नेम यहां पर लास्ट नेम डालना होगा जो कि आपके एकाउंट से आजाएगा अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो चेंज कर सकने इसके बाद जो इमेल आइडिया वह आप चेंज भी अप्लोड करना होगा ठीक है इसका फिजिकल हैं नहीं है तो यहां पर सिलेट कर दीजे अगर आप यहां पर नीचे आएड्रेस में आपको अपनी एड्रेस की पूरी डिटेल्स देनी होगी इसके बाद कुछ और अप्सन आपके नीचे यहां पर आते जाएंगे सबसे आपको फैमिली मेंबर की एक फैमिली मेंबर की डिटेल्स दो डालने होगी जो आपका अर्निंग मेंबर है जो घर में कमाता है उसकी डिटेल्स आपको यहां पर एड्र करने होगी इसका आपको डॉकमेंट का सेक्षन कम्प्रीट करना होगा यह आप तो भी कर पाएंगे यहां से आप से आपको से श्लेक्Pod करेंगगी धोकिमेंट आपको यहां पर अपलूड करनेगे करेंगे अपकंड अपदेटिज अबने के आपको यहां पर ज्लेक्ट करना है इसके बात गाइस आपको पूरा आप फिर से जो है अपना application form चेक कर लीना है जैसे आप preview कर लेंगे तो आपको finally इस form को submit कर देना है इसके बाद जो है form आपका review में चला जाएगा तो friends आप सभी इस तरह से आसानी से इस scholarship के लिए apply कर सकते है गाई इस page का जो है link मैं description में दे दूगा तो आप directly यहाँ पर आ सक आपको यह वीडियो पसंद आयोगा ऐसी डे सारी वीडियो को देखने के लिए course scholarship free certificate और courses के बारे में जानने के लिए चैनल को subscribe पर देजिए वीडियो को लाइक करना मत भूलिए शेयर जरू कीजिए तो बिलता है एक नई वीडियो के साहरे तक तक लिए नमस्कार आप से इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यमार